हेलो एवरीवन, अभी थोड़ी देर पहले शॉकिंग और सरप्राइजिंग न्यूज़ आई है कि ugc net का एग्ज़ाम जो कि परसों हुआ था, ट्यूसडे को ही कंडक्ट हुआ था, उसे आज कैंसिल कर दिया गया है। ugc net का एग्ज़ाम जो एक नेशनल इंपॉर्टेंस का एग्ज़ाम है, बहुत बड़ा एग्ज़ाम है, उसको एक दिन बाद कंडक्ट कराने के एक दिन बाद कैंसिल कर दिया गया है। ugc net मतलब University Grants Commission National Eligibility Test. ये वो एग्ज़ाम है जिसके थ्रू कॉलेजेस में या यूनिवर्सिटीज़ में प्रोफेसर या असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट के लिए अप्लाई किया जाता है। यही वो एग्ज़ाम है जिसके थ्रू आप पीएचडी के लिए भी अप्लाई करते हो। पहले नहीं होता था पीएचडी ugc net के थ्रू, बट इस बार से पीएचडी के लिए भी ये एग्ज़ाम मैंडेटरी कर दिया गया है। या फिर अगर आपको जेआरएफ स्कॉलरशिप चाहिए, अगर कोई पर्सन रिसर्च करना चाहता है फर्दर किसी भी फील्ड में और उसको जेआरएफ स्कॉलरशिप चाहिए, तो भी ये एग्ज़ाम आपको देना पड़ेगा। तो इन सारी चीज़ों के लिए ये क्वालिफाइंग एग्ज़ाम है। तो मोटा-मोटा अगर आप देखें कि हमारे हायर एजुकेशन सिस्टम में चाहे आपको पीएचडी करनी है, चाहे आपको असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है, चाहे आपको रिसर्च करनी है, this exam is a must, must give exam, मतलब ये आपको क्लियर करना ही पड़ेगा। और, और ये बड़ा एग्ज़ाम है। इसमें, अ, इस बार करीब 11 लाख लोगों ने, अ, फॉर्म भरा था, जिसमें से 9 लाख लोगों ने एग्ज़ाम दिया था। और ये साल में 2 बार एग्ज़ाम होता है, राइट। तो अगर आप इसका देखें कि इसका importance is as big as और एज गुड एज जेई का एग्ज़ाम और नीट का एग्ज़ाम, क्योंकि अगर दो, अ, दो बार एग्ज़ाम हो रहा है, एक बार में अगर 11-12 लोग भर रहे हैं तो वही 20-22 लाख लोग इसमें भी एग्ज़ाम दे रहे हैं। कुछ कॉमन भी होंगे, लेकिन मोटा-मोटा 20 लाख अटैम्प्ट्स हो रहे हैं इस एग्ज़ाम के लिए। तो एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है, जिसको कि कल कंडक्ट किया गया था, यानी कि ट्यूसडे को एटीन्थ को ये एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था और आज इसे कैंसिल कर दिया गया है। अभी थोड़ी देर पहले एक ट्वीट आया था, मैं आपको दिखाता हूँ क्या ट्वीट आया था। देखिए, ये ट्वीट आया था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से। इस ट्वीट में कहा गया था, Government is committed to ensure the sanctity of examinations and protect the interest of students. ठीक है, Ministry of Education has decided that the UGC NET June 2024 examination be cancelled. इस एग्जाम को कैंसिल किया जा रहा है on the basis of inputs from Indian Cyber Crime Coordination Centre, I4C के इनपुट्स के तहत इसे कैंसिल किया जा रहा है। ये जो I4C बॉडी है ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर आती है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आती है। और क्या कहा है I4C ने? Prima facie indicating that the integrity of the examination may have been compromised.
तो एग्जाम की इंटीग्रिटी कंप्रोमाइज हुई है, इसका मतलब है एग्जाम में कुछ इरेगुलरिटी हुई है, कुछ ना कुछ फ्रॉड हुआ है, कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है, उसकी वजह से एग्जाम को कैंसिल कर दिया गया है। आगे कहा गया है fresh examination shall be conducted for which information shall be shared separately. फिर से एग्जाम होगा, उसकी इंफॉर्मेशन अलग से शेयर की जाएगी। और आगे ये भी कहा गया है matter being handed over to CBI for thorough investigation. तो तुरंत के तुरंत ये मैटर सीबीआई को भी दे दिया गया है। कल एग्जाम हुआ, आज एग्जाम कैंसिल हो गया और आज ही ये मैटर सीबीआई को भी दे दिया गया है। सबसे पहले थोड़ा समझ लेते हैं कि ये ugc net का एग्जाम जो है क्या है। जैसा मैंने कहा कि ugc NET का एग्जाम होता है यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई करने के लिए, यानी कि वो एलिजिबिलिटी है, आप तभी अप्लाई कर सकते हो जब आप इस एग्जाम को क्लियर कर लोगे। तो ये एग्जाम मेनली होता है असिस्टेंट प्रोफेसर पोस्ट के लिए for in universities and colleges, ठीक है, पहली चीज़। दूसरा पीएचडी के लिए भी एग्जाम है, और थर्ड जेआरएफ स्कॉलरशिप अगर चाहिए आपको तो उसके लिए भी ये एग्जाम है। इस बार करीब 11 लाख लोगों ने ये एग्जाम का फॉर्म भरा था, 11 लाख लोगों ने, और 9 लाख लोगों ने, इन लोगों ने फॉर्म भरा था और 9 लाख लोगों ने ये एग्ज़ाम दिया था एक्चुअली, ठीक है। ये एग्ज़ाम बेसिकली क्या होता है कि इसमें आप सब्जेक्ट चूज़ करते हो। फॉर एग्जांपल कोई किसी को अगर इंग्लिश लेनी है तो इंग्लिश चूज़ करेगा, किसी को कॉमर्स लेनी है तो इस तरह आप कोई भी अपना एक सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हो। इन टोटल, इन टोटल इसके अंदर जो सब्जेक्ट आते हैं टोटल 83 सब्जेक्ट्स आते हैं, टोटल 83 सब्जेक्ट्स आते हैं। तो इनमें से आप एक एग्जाम चूज करते हो। तो इसके अंदर दो पेपर होते हैं, यानी कि पेपर तो एक ही बार में देना होता है आपको, एक ही साथ बैठ के 3 घंटे का पेपर होगा, लेकिन उसके अंदर आपको दो सेक्शन मान सकते हो, दो सेक्शन होते हैं। एक सेक्शन कॉमन होगा सभी के लिए, इसको पेपर 1 कहते हैं, और दूसरा सेक्शन होगा जो सबके लिए अलग अलग होगा, as per their choice of the subject, जो उन्होंने सब्जेक्ट चूज किया होगा। तो इस तरह का ही एग्जाम होता है। तो इस बार जब ये एग्जाम कंडक्ट हुआ था तो दो शिफ्ट में कराया गया था, एक मॉर्निंग शिफ्ट थी 9:30 टू 12:30 और एक दूसरी शिफ्ट थी आफ्टरनून शिफ्ट जो 3 टू 6 थी। दो शिफ्ट में ये एग्जाम कंडक्ट कराया गया था। ये पूरे इंडिया में 317 सिटीज़ में कंडक्ट कराया गया था। अब देखिए कितना बड़ा एग्जाम है, 317 सिटीज़ में इस एग्जाम को कंडक्ट कराया गया। अब आप पूछिए कि ये एग्जाम कंडक्ट कौन कराता है, कौन है जो बॉडी जो इस एग्जाम को कंडक्ट कराती है? तो इस एग्जाम को कंडक्ट कराती है एनटीए, एनटीए की बात हम पिछले 10-15 दिन से कर रहे हैं। बहुत सारे एनटीए से रिलेटेड डिस्कशंस हो रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं रिलेटेड टू नीट एग्ज़ाम, है ना। नीट एग्ज़ाम आप, आप देख ही रहे होंगे सोशल मीडिया पे, न्यूज़ चैनल्स पे, टीवी चैनल्स पे, हर जगह ये मैटर डिस्कस हो रहा है। और जो भी कंट्रोवर्सीज़ हैं, इनफैक्ट बहुत सारे कोर्ट केसेस चल रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में केसेस की हियरिंग चल रही है। तो ये वही बॉडी है जिसने नीट एग्ज़ाम कंडक्ट कराया है, जो जेई का एग्ज़ाम भी कंडक्ट कराती है, वही बॉडी इस एग्ज़ाम को भी कंडक्ट कराती है, यानी कि एनटीए। समझ गए? तो एनटीए ने एग्ज़ाम कंडक्ट कराया है और अभी जो, जो मैंने ट्वीट दिखाया वो तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने, ने ट्वीट किया हुआ है, जिसके अंडर एनटीए बॉडी है, राइट। तो इतना बड़ा एग्ज़ाम, इतना बड़ा एग्ज़ाम जिसमें एक बार में, यानी कि साल में दो बार एग्ज़ाम हो रहा है, एक बार में 11 लाख लोग अप्लाई कर रहे हैं, वो exam within a day cancel हो जाता है। कैसे? कैसे? एक तरफ नीट की कंट्रोवर्सी है, एक तरफ नीट की जो नीट में निकल के आ रही हैं सारी बातें कि एग्ज़ाम लीक हुआ, मार्क्स इन्फ्लेट हुए या ग्रेस मार्क्स मिले, बहुत सारी चीज़ जो निकल के आ रही हैं और क्वेश्चन मार्क एनटीए पे रेज किए जा रहे हैं। और दूसरी तरफ सेम एनटीए जो ugc net का एग्ज़ाम कंडक्ट करती है, within a day exam cancel कर दिया गया है और सीबीआई को भी सौंप दिया गया है फॉर थॉरो इंक्वायरी। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये जो ट्वीट हमने देखा ये आया था करीब, देखिए ये ट्वीट आया था करीब 10 बजे, है ना, यानी कि वेडनेसडे की शाम को 10 बजे, रात को 10 बजे ट्वीट आया है जिसमें कहा गया है कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है। एग्ज़ाम कब हुआ था? ट्यूसडे को। नाउ आज शाम को करीब 5-6 बजे, करीब 5-6 के बीच में एनटीए ने अपनी वेबसाइट पे ये एक नोटिस अपलोड किया है। बेसिकली एक प्रेस रिलीज है। अब देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। ये एक प्रेस रिलीज है और प्रेस रिलीज का सब्जेक्ट है press release for successful conduct of UGC NET June 2024 exam. ठीक है, फिर से देखिए ध्यान से, press release for successful conduct of UGC NET June 2024 exam. ठीक है, क्लियरली एनटीए ने क्लियर लिखा हुआ है कि ugc net का एग्जाम सक्सेसफुली हो गया है, उसकी एक प्रेस रिलीज एनटीए ने की है। ठीक है, अब देखिए इसमें आगे क्या लिखा हुआ है। National Testing Agency has conducted UGC NET June 2024 for award of junior research fellowship, जो मैं अभी बताया था आपको, appointment as assistant professor, appointment as assistant professor and admission to PhD, admission to PhD only in 83 subjects in OMR।
ये जरा ध्यान दीजिएगा, पेपर कहाँ हुआ है? OMR पे हुआ है, यानी कि ऑफलाइन पेपर हुआ है, ठीक है। अभी मैं इस पे आऊँगा, लेकिन यहाँ पे देखिए कि एक नोट कर लीजिए इसको, बस हम इस पे आएंगे अभी। ऑन 18 जून यानी कि ट्यूसडे को ये एग्जाम हुआ था, in two shift 9:30 to 12:30 and 3 to 6, दो शिफ्ट में एग्जाम कंडक्ट कराया गया था और ये एग्जाम पेन पेपर मोड में हुआ था, ठीक है। In the above context, it is pertinent to mention that the UGC had introduced the, for the first time a provision to provide opportunity to candidate for a 4-year UG program for award of junior research fellowship and admission to PhD only. ये इस बार नई चीजें ऐड की गई थी एग्जाम में कि अगर आप एग्जाम क्वालिफाई करते हो तो आप इनके लिए भी एलिजिबल हो जाते हो। थर्ड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरा ध्यान से देखिए। UGC NET June 2024 exam has been conducted successfully, बहुत क्लियरली लिखा हुआ है, कोई एम्बिग्यूटी नहीं है, ठीक है। At 1205 exam centers in 317 cities across the country for 11,21,225 candidates, ठीक है। आपने देखा बहुत क्लियरली लिखा हुआ है कि एग्जाम सक्सेसफुली कंडक्ट हुआ है फॉर these many candidates, ठीक है। बेसिकली इतने लोगों ने फॉर्म भरा था, एग्जाम दिया नहीं इतने लोगों ने। यहाँ पे आगे दिया हुआ है कि कितने लोगों ने एग्जाम दिया। Total of these many candidates actually appeared for the exam. Nine lakh forty-five thousand eight hundred seventy-two candidates actually appeared for the exam. तो ये रजिस्टर्ड है, इतने लोगों ने रजिस्टर किया था और इतने लोगों ने एक्चुअली एग्जाम दिया। सॉरी, ये नंबर नहीं है, ये वाला नंबर है, इतने लोगों ने एग्जाम दिया, तो ये मिटा देते हैं, ठीक है। तो सो बेसिकली नौ लाख, नौ लाख आठ हजार करीब लोगों ने एग्जाम दिया, ये इसमें क्लियरली मेंशन किया गया है। अब ध्यान दीजिए, ये नोटिस कितने बजे आया है? ये आया है आज शाम को 5 बजे के आसपास या 6 बजे के आसपास, ठीक है। 6 बजे तक सब ठीक है, एनटीए ने पूरा डिक्लेयर कर दिया, everything is all right, exam has been perfectly conducted. और वही रात को 10 बजे ट्वीट आता है कि एग्जाम हैज बीन कैंसल्ड, ठीक है। ये क्या चल रहा है, मतलब हो क्या रहा है? ये जो लोग तैयारी करते हैं एग्जाम्स की, ये जो लोग सालों मेहनत करते हैं, अपना सब कुछ सेक्रीफाइस कर देते हैं, अपना पैसा लगा देते हैं, अपना सारा टाइम लगा देते हैं, अपना पूरा यूथ जो होता है ना, अपनी पूरी जवानी इसमें झोंक देते हैं। मिलता क्या है उनको? Exam cancelled. क्या मिलता है उनको? Exam cancelled.
हो क्या रहा है? My question is what is happening? हम कर क्या रहे हैं यार? नीट की कंट्रोवर्सी देखो आप, पंद्रह दिन हो गए हैं, राइट? हर दिन कुछ ना कुछ नया निकल के आ रहा है। पहले मार्क्स इन्फ्लेट हुए, फिर ग्रेस मार्क्स की बात आई, उससे पहले पेपर लीक चल रहा था, अब और अलग अलग जगह पे पता लग रहा है कि गुजरात में कुछ हुआ है, बिहार में कुछ हुआ है, कहीं और कुछ हुआ है। There are so many things which are coming up and NTA ने उस पर स्टैंड लिया हुआ है कि यार सब ठीक है, एवरीथिंग ऑल राइट, सब परफेक्ट है। और यहाँ पे देखो एक दिन के अंदर एग्जाम कैंसिल कर दिया गया। यहाँ पे मेरा सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि यार मुझे ये बताओ, सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि ये जो एग्जाम है ना, ये जो एग्जाम है, ये एग्जाम ugc NET का एग्जाम, ये 2018 तक ऑफलाइन मोड में होता था, ठीक है, टिल 2018 प्योरली ऑफलाइन होता था और तब इसे सीबीएसई कंडक्ट कराता था, ठीक है। 2018 के बाद, मिड 2018 के बाद ये एग्जाम आया एनटीए के पास और उसके बाद से ये एग्जाम ऑनलाइन हो गया। तो 2018 के बाद यानी कि later on NTA came into picture and this exam became online. But after a gap of almost six years, छः साल के बाद 2018 से लेके 2024 यानी कि पिछला जो एग्जाम भी था, तब तक ये एग्जाम प्योरली ऑनलाइन मोड में होता था। तो why this exam was conducted offline this time? यार इतनी प्रॉब्लम्स हैं ऑफलाइन एग्जाम्स में, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, इतने सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन इतना कॉम्प्लेक्स है, इवन कि जो जो एक कंट्रोवर्सी वहाँ पे टाइम लॉस वाली चली है कि किसका कितना टाइम लॉस हुआ, क्या हुआ, आप मेजर ही नहीं कर सकते यार ऑफलाइन में, आप कंट्रोल ही नहीं कर सकते, कुछ भी होता है ऑफलाइन में। तो ऑफलाइन जाने की क्या जरूरत पड़ी यार? ये ऑनलाइन चल रहा था एग्जाम, ठीक ही चल रहा था ओवर द ईयर्स, सब सब ठीक चल रहा था। इस साल अचानक से इस एग्जाम को ऑफलाइन क्यों कर दिया गया और इसका रीजन क्यों नहीं बताया गया, इसका जस्टिफिकेशन क्यों नहीं हुआ? बच्चों को भी सरप्राइज मिला, हमें भी सरप्राइज मिला एज ए टीचर, हमें भी अचानक से पता लगा कि यार इस बार एग्जाम ऑफलाइन होगा। क्यों ऑफलाइन होगा भाई, जब हर बार ऑनलाइन होता आ रहा है तो इस बार ऑफलाइन क्यों? आप देखिए कि दुनिया, पूरा वर्ल्ड, पूरा वर्ल्ड जा रहा है ऑफलाइन टू ऑनलाइन।
जितनी भी टेस्टिंग एजेंसीज हैं अक्रॉस द वर्ल्ड, सब धीरे धीरे ऑनलाइन पे मूव कर रही हैं, क्योंकि वहाँ पे बेटर कंट्रोल है। इंफॉर्मेशन आपकी एक लिमिटेड लोगों के पास होती है, आप सिस्टम के थ्रू सारी चीज़ें चलती हैं, एक साथ आप दे पाते हो, कुछ भी गड़बड़ होती है मेजर कर पाते हो आप, सिस्टम में चीज़ें कैप्चर होती हैं, ऑथेंटिकेशन होते हैं, बहुत कुछ होता है उसमें। But offline is all manual, it's all manual, so many thousands of people involve. कहीं एक भी पर्सन का अगर कुछ ईमान थोड़ा हिल गया तो पेपर तो गया। तो ऐसा क्यों हुआ, इसका एक जवाब चाहिए हमें कि यार ऐसा क्यों किया गया, इसको ऑफलाइन क्यों किया गया। दूसरा क्वेश्चन ये है कि ये जो एग्ज़ाम है ना, पूरे इंडिया में हो रहा है, राइट? और पूरे इंडिया में लोग ट्रैवल करते हैं, तैयारी तो करते हैं, वो तो छोड़ो, दो तीन साल तैयारी की होगी लोगों ने, या जितना भी टाइम तैयारी की, पूरा पूरा मेहनत की, सेक्रीफाइस किए, वो तो छोड़ो, लेकिन इवन जब एग्ज़ाम देने आते हैं तो आज के टाइम में इतनी गर्मी है, आप देख रहे हैं फोर्टी एट फिफ्टी डिग्री टेम्परेचर्स है दिल्ली में, तो कम से कम यही हालात हैं, और डिफरेंट पार्ट ऑफ कंट्री में टेम्परेचर एकदम बहुत हाई है। तो इतना डिफ़िकल्ट टास्क है कि कोई गांव में रहता है, कोई कस्बे में रहता है, वहाँ से उठ के कहीं शहर में आके पेपर देना, और और अलग तरह के यूज़ केसेस हैं यार। आज मैं एक स्टूडेंट से बात कर रहा था, she is pregnant and उनके लिए अपने जहाँ कस्बे में रहती है वहाँ से जाके जहाँ शहर में सेंटर था वहाँ जाना, इतनी गर्मी में अरेंजमेंट करना, रुकना, होटल का stay, it is all complex. एक एक आप समझते हैं ये कि कितना बड़ा पेन है किसी के लिए भी। और इसके दो एंगल्स हैं कि एक बच्चे को मेंटल पेन हुआ, चलो मेंटल सफरिंग हुई, एक फाइनेंशियल सफरिंग हुई, है ना, क्योंकि कोई भी एग्जाम देने जाएगा ना, काफ़ी पैसे खर्च हो जाते हैं। आप ट्रैवल करोगे, आप लॉजिंग करोगे, आप और कॉम्प्लेक्सिटीज इन्वॉल्व हैं, दो तीन दिन की छुट्टी लोगे, तो इसमें काफ़ी एक्सपेंस हो जाता है। तो आपने तो बोला, आपने तो अच्छा एग्ज़ाम कंडक्ट कराया, अगले दिन एक नोटिस डाल दिया कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है, लेकिन इन लोगों का क्या यार, इन लोगों ने, इन लोगों के ऊपर जो बीती है, इनका जो मेंटल मतलब टॉर्चर हुआ है एक तरह से, और जो फाइनेंशियल लॉस हुआ है उसका क्या? चलो मेंटल का तो आप, मुझे लगता नहीं आप कुछ कर पाओगे, इसकी तो बात ही नहीं करते, बट आप फाइनेंशियल का ज़रूर बताइए हमें कि क्या इन बच्चों को कुछ फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी? चलो केस टू केस बेसिस पे दे दो यार, बट फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी क्या? इसमें इनकी क्या गलती है? उन लोगों ने फॉर्म भरा, फॉर्म के आपको पैसे दिए, आपने कहा कि इसे एग्जाम सेंटर में आ जाओ, बच्चे सारे पहुंच गए और बच्चों ने एग्जाम दे दिया, अगले दिन आपने एक नोटिस निकाल दिया कि एग्जाम कैंसिल हो गया, है ना। तो सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स क्यों नहीं किए गए थे यार, क्यों नहीं हुई चीज़ें? आपको आप एग्जामिन आप एग्जामिन बॉडी हो, राइट? आ, आप एग्जामिनेशन कंडक्ट करा रहे हो, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एग्ज़ाम सही से कंडक्ट हो, फेयर हो सभी के लिए और एक बिल्कुल पारदर्शी तरीके से, ट्रांसपेरेंट तरीके से एग्ज़ाम कंडक्ट हो। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जो एस्पिरेंट्स हैं, जो बच्चे हैं, जो एग्ज़ाम देते हैं, उनकी क्या गलती है? अब जब वो दोबारा एग्ज़ाम देने जाएंगे तो फाइनेंशियल लॉस जो उनका होगा या हो चुका है, उसके लिए क्या रेस्पॉन्सिबल, कौन रेस्पॉन्सिबल है? क्या आप कुछ रिम्बर्स करोगे या नहीं करोगे? देखो, मुझे मुझे एक थर्ड बहुत बड़ा कंसर्न है कि वेयर is empathy? मतलब मतलब हो क्या रहा है यार? नीट में देख लो आप, यहाँ पे ugc net में देख लो कि मैंने नहीं देखा एक बार भी कि हमारी टेस्टिंग एजेंसी या कोई भी बॉडी सामने आके एम्पैथाइज कर रही है बच्चों के साथ, सिंपैथाइज कर रही है, उनकी उन उनसे वार्तालाप कर रही है, उनसे डिस्कशन कर रही है, उनको एक्सप्लेन कर रही है कि यार ये हो गया है और ये सब प्रॉब्लम्स थी और इसकी वजह से हमें ये करना पड़ रहा है। कुछ नहीं, आप तो एक नोटिस निकाल देते हो बस, अब बस बच्चे अपने सफ़र करते रहें, वो अपना खुद कर लेंगे जो भी प्लान करना है, जो भी उनको करना है। ये जो लोग हैं ना, ये जो बच्चे हैं, ये देश का भविष्य हैं। आप सोचो यहाँ से जो लोग जा रहे हैं ugc net से, ये हमारे प्रोफेसर्स हैं कॉलेज के, ये हमारे पीएचडी के लोग हैं, इन्हीं के अंडर जो जो हमारे बच्चे आएंगे ग्रेजुएशन के बाद, जो जो ग्रेजुएशन में पढ़ रहे हैं या ग्रेजुएशन के बाद जो बच्चे आएंगे, उनको यही लोग पढ़ाने वाले हैं। तो अगर यहाँ पर हम ट्रस्ट ब्रेक कर रहे हैं लोगों के साथ, अब अभी लोग क्या सोचेंगे? इनका ट्रस्ट लेवल देखिए आप कि इन्होंने एग्जाम दिया और आपने सडनली कैंसिल कर दिया और बोल भी दिया कि इसमें सीबीआई इंक्वायरी होगी और फ्रेश एग्जाम हम कंडक्ट करा रहे हैं। तो और उसमें बताया नहीं है कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, बस एक कुछ इनपुट्स आए हैं उसके बेसिस पे ये एग्जाम कैंसिल कर दिया गया है। देखिए, मुझे लगता है कि इसके पीछे इस केस में भी क्या-क्या हुआ है वो जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऐसी ही सिमिलर चीज़ें और जो एग्ज़ाम्स हैं जिनको एनडीए कंडक्ट कराता है वहाँ पर भी हो रही होंगी, है ना? क्योंकि बॉडी तो यही है ना। अगर यहाँ पे मान लो मान लो कुछ ऐसा है कि कहीं कुछ एक लूप होल है जिसके थ्रू एक पेपर लीक हो रहा है, तो वो ugc net में भी होगा, वो नीट में भी होगा और वो जेई में भी होगा, वो सीयूटी में भी होगा, वो हर जगह होने वाला है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि एग्जैक्ट रीज़न क्या है।
एग्जैक्ट रीज़न क्या है जिसकी वजह से ये एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया गया है, क्योंकि ये बहुत वेग है कि आई फोर सी से कुछ इनपुट्स मिले हैं जिससे पता लगा है कि एग्ज़ाम की सैंक्टिटी कंप्रोमाइज़ हो गई है, इसलिए हम कैंसिल कर रहे हैं। This is not enough. ठीक है, मान लिया CBI inquiry, but CBI inquiry एक टाइम बाउंड मैनर में होनी चाहिए और क्लियरली बताया जाना चाहिए कि उसमें क्या-क्या हुआ, और फिर ये भी देखा जाना चाहिए कि क्या सेम चीज़ें बाकी एग्ज़ाम में भी हो रही हैं या नहीं, एंड मोस्ट प्रॉब्ली हो ही रही होंगी, क्योंकि अगर ये एक बॉडी है, इसका एक कोई छोटा सा लूप होल है, कहीं कोई, कोई, कोई एक प्रॉब्लम है, तो वो सारे एग्ज़ाम में ही प्रॉब्लम हो रही होगी। तो ये चार बड़े क्वेश्चंस हैं कि भाई ऑफलाइन तुमने एग्ज़ाम क्यों कराया है, बच्चों का जो लॉस हुआ है एटलीस्ट फाइनेंशियल लॉस, क्या वो आप रिम्बर्स करोगे, एम्पैथी क्यों नहीं दिखाई जा रही है, कोई आके प्रॉपरली एक्सप्लेन क्यों नहीं कर रहा है, और इसमें एग्ज़ाम जो कैंसिल हुआ है उसके एग्जैक्ट रीज़न क्या हैं, ये ज़रूर सामने आने चाहिए। टाइम बाउंड सीबीआई इंक्वायरी होनी चाहिए। और मेरा जो लास्ट क्वेश्चन है वो तो एनटीए के लिए ही है कि एनटीए के ऊपर अब एक क्वेश्चन मार्क लग गया है। एनटीए के ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग गया है। NTA has to come out clean and quickly. This is getting too much. NEET का एग्जाम में बहुत ऑलरेडी बहुत कुछ हो चुका है, बहुत सारी बातें आ चुकी हैं। ठीक है, वो अभी सुप्रीम कोर्ट में है तो मैं ज़्यादा नहीं कहना चाहूँगा उसमें कुछ, लेकिन अब ये ugc net का भी एग्ज़ाम आ गया और अब कैंसिल ही हो गया। ये तो, ये तो आपने नेक्स्ट डे कैंसिल ही कर दिया। इसमें भी मुझे डाउट्स हैं कि इतनी जल्दी इतनी क्विकली कैंसिल कैसे हुआ। दो बातें हो सकती हैं, या तो ये कि नीट का प्रेशर है कि ऑलरेडी वहाँ पे जो चीज़ें चल रही हैं, वहाँ पे जो, अ, क्वेश्चंस रेज हो रहे हैं वो क्वेश्चंस यहाँ पे रेज ना हो, इसलिए ये क्विकली कर लिया गया, या कुछ छुपाया जा रहा है। ये भी हो सकता है कि जल्दी जल्दी से इसको करके और एक बच्चों को बोल के कि हाँ ठीक है दोबारा एग्जाम हो जाएगा, आगे बढ़ जाते हैं। तो in any case lot of questions now have been raised on NTA and NTA has to come out clean. They should come forward, they should explain and they should take the ownership. तो मैं एनटीए से ही रिक्वेस्ट करूंगा कि एनटीए प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, बहुत हो गया है, अब प्लीज़ आप सामने आइए, बताइए बच्चों को, एक्सप्लेन कीजिए, एम्पैथाइज कीजिए और थोड़ा आगे बढ़ के अपनी तरफ से कुछ एक्स्ट्रा कर दीजिए यार। अगर बच्चों का एग्जाम आपने कैंसिल कर दिया तो उनको कुछ कंपेंसेट कर दीजिए, कुछ तो कर दीजिए, है ना, प्लीज़ कर दीजिए। और ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे यूथ का, हमारे जो युवा हैं, हमारे जो एस्पिरेंट्स हैं, हमारे बच्चे हैं, उनका फेथ हमारी टेस्टिंग बॉडीज़ में, एजेंसीज़ में बना रहे, हमारी गवर्नमेंट में, हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में बना रहे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत सीरियसली लेना चाहिए। और कंप्लीट ओनरशिप लेनी चाहिए यार, है ना। क्योंकि ये, ये हमारा यूथ है ना, अगर यहाँ पे आप ट्रस्ट ब्रेक कर रहे हो ना तो आप सोच लो कि कैसे तो प्रोफेसर बनेंगे, कैसे पीएचडी करेंगे, कैसा रिसर्च करेंगे और क्या ही पढ़ाएंगे हमारे बच्चों को। जो हमारे कॉलेज और यूनिवर्सिटी में बच्चे जाएंगे उनको ये क्या ही पढ़ाएंगे, क्योंकि उनका खुद का ही सिस्टम में फेथ नहीं होगा। तो ये मेरे कुछ क्वेश्चंस हैं और मैं चाहूँगा कि इस पे एनटीए जवाब दे, एनटीए कुछ बताए कि क्या हुआ है और इन, इनके हर क्वेश्चन के अगेंस्ट उनका क्या व्यू है। और बच्चों से मैं कहना चाहूँगा कि बच्चों देखो, अभी तो ठीक है ये एग्ज़ाम हुआ और कैंसिल हो गया तो इसका फ्रेश एग्ज़ाम होगा। मुझे पता है कि ये बहुत डिफ़िकल्ट होगा कि फिर से आपने एक फोर्स के साथ एक, एक, आ, एक होता है ना, एक, एक गोल है आपका, आप उस पर पूरे फोर्स से आ रहे हो और आपने पूरे अपने बेस्ट एक एग्ज़ाम दे भी दिया और अब फिर से आपको नेक्स्ट डे बोला गया नहीं नहीं वो तो एग्ज़ाम कैंसिल होगा, दोबारा देना पड़ेगा। Totally heart breaking, totally depressing, I can understand it. बहुत डिप्रेसिंग है यार, बहुत डिप्रेसिंग है। पर अभी तो एटलीस्ट इस केस में देयर इज़ सम क्लैरिटी कि एग्ज़ाम फिर से होने वाला है, तो जल्दी ही मुझे लगता है अगले कुछ दिनों में इसकी डेट भी आ जाएगी और जल्दी ही एग्ज़ाम हो भी जाएगा। तो प्लीज़ पॉजिटिव रहें, है ना, पॉजिटिव रहें, डिप्रेस ना हो, हिम्मत ना हारें, ठीक है। हो जाता है लाइफ में ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, बहुत सारे हर्डल्स आते हैं, this is one of the hurdle. तो इसको एक बस छोटा सा हर्डल देखें और पॉजिटिव माइंडसेट से अपना जो, जो आपने पढ़ाई की है उसका रिवीजन कर लें या, या जो भी अब लास्ट मोमेंट पे कुछ कर सकते हैं, अ, उसको कंसोलिडेट करें, उसको पढ़ाई पे अपना लगे रहें। इनफैक्ट मैं तो ये कहूँगा कि आप पढ़ाई पे ही फोकस्ड रहें अगले, अ, जितने भी टाइम में पेपर होगा, मुझे लगता है अगले एक, एक से डेढ़ महीने के अंदर पेपर हो जाएगा, तो उस पर लगे रहें और पॉजिटिव रहें, हिम्मत ना हारें, ठीक है। स्ट्रांग बने यार, स्ट्रांग रहें। बहुत हर्डल्स आएंगे, आते हैं लाइफ में, this is one of the hurdle, ठीक है। तो आप सभी से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा बच्चों से कि, अ, परेशान नहीं होना है, हम आपके साथ हैं, पूरा adda247, हमारे सारे टीचर्स, मैं, सब लोग आपके साथ हैं, खड़े रहेंगे साथ में और जल्दी ही एग्ज़ाम होगा, ठीक है। अपना ध्यान रखें और कोशिश करें कि फोकस तरीके से, जैसे आपने ये अभी परसों वाला एग्ज़ाम दिया था उसी तरीके से जो फिर से री एग्ज़ाम होगा उसको भी दें। बहुत बहुत धन्यवाद।